रिव्यूज़ देख करके पता चला कि आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत अच्छा हुआ है और ये सब देख करके मुझे बहुत अच्छा लगा। सबके मैंने वहाँ पर स्माइली फेस देखे तो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ है। और अगर आपका भी एग्ज़ाम अच्छा हुआ है और जितने भी मार्क्स आपके आ रहे हैं तो कमेंट करके हमें बताएँ कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपका क्वेश्चन पेपर। यहाँ पर क्वेश्चन पेपर हमारे पास है set number four and question paper code है 71। तो इसको हम डिस्कस करेंगे। सो, जैसा कि हमने बताया था कि टू आवर्स का ये एग्ज़ाम होने वाला है, थर्टी मार्क्स आपके इसमें होने वाले हैं। सो, जैसा कि आपको पता था कि यहाँ पर तीन सेक्शन आने वाले हैं, section A, section B, section C. और आप उसमें जैसे दे रखा है attempt all the question section A में जो कि है वन मार्क्स के हैं, एंड सेक्शन बी में आपको टू मार्क्स के क्वेश्चन दे रखे हैं and each question will carry two marks, and section C में सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं सेक्शन ए में कौन कौन से क्वेश्चंस हैं। तो एमसीक्यूज़ की बात करें तो पहला एमसीक्यूज़ है select the right answer from the given below. First है which of the following painting is continuous narrative that means various episodes have been shown in a single scene. तो यहाँ पर हमने एक पेंटिंग की बात करी थी जो नरेटिव पेंटिंग थी और उसमें एक तरफ से uh, जब सीन शुरू होता है तो एक तरफ से एंट्री हो रही होती है, दूसरी तरफ से एग्जिट हो रहे होते हैं, तो उसमें बहुत सारे सीन वहाँ पर डिपिक्ट किए गए हैं। तो वो आपकी पेंटिंग है Bharat meet Ram at Chitrakoot. So दूसरा है एसरेशन एंड रीज़न वाला, तो इसमें ए दे रखा है female beauty is the most important features of the Kishangarh school. तो यहाँ पर ये सही बात है कि किशनगढ़ स्कूल में मोस्ट ब्यूटीफुल फीमेल्स की जो है पेंटिंग्स बनाई गई हैं, ये एक उनका फीचर है। एंड उसका जो रीज़न दे रखा है यहाँ पर, बोथ द पैटर्न, पैटर्न मतलब जिसके अंडर में यहाँ पर काम होता था या राजा, and painters of the Kishangarh school were worship of female beauty. तो फीमेल ब्यूटी की वर्शिप मतलब यहाँ पर रेस्पेक्ट की गई है उन्हें और बहुत ज़्यादा पेंटिंग जो है फीमेल की ही पेंट की गई है, तो यहाँ पर ज़्यादा उनको अटेंशन दी गई है, इसलिए यहाँ पर वर्शिप का यूज़ हुआ है। तो ये आपका फर्स्ट वन ही सही होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सी। सी में है select the painters associated with the Kangra school of miniature painting. So Raja Ravi Varma तो हमारे मॉडर्न पीरियड के हैं, डॉक्टर अरविंद सिंघानिया ये तो हमारे सिलेबस में ही नहीं थे, एंड नैनसुख है यहाँ पर जो हमारा फेमिलियर है पहाड़ी स्कूल से एंड कांगड़ा स्कूल का आर्टिस्ट है। एंड फोर्थ वन दे रखा है देवी प्रसाद रॉय चौधरी, तो ये आपके स्कल्प्टर हो जाते हैं। अभी आता है question number D, who gave the title Nadirul Asr to an artist Ustad Mansur of the Mughal school of miniature painting. तो Mughal school of miniature painting में उस्ताद मंसूर जो पेंटर है वो जहांगीर के टाइम का पेंटर है, तो इसलिए जहांगीर ने उसको नादिरुल असर की उपाधि दी थी या टाइटल दिया था, तो यहाँ पर जहांगीर इसका आंसर होगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एसरेशन एंड रीजन वाला। तो Basohli school emerge as a result of the sweet union of Pahari folk art and Mughal miniature technique. तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि बसोली जो स्कूल है इमर्ज हुआ है as a result of the sweet union of the Pahari folk art and the Mughal miniature technique. तो इन दोनों का मिक्सचर हमें देखने को मिलता है बसोली स्कूल में। एंड रीज़न यहाँ पर दे रखा है, although none of the painters of Basohli school were from the Mughal court. और यहाँ पर दे रखा है कि बसोली स्कूल के जो पेंटर हैं वहाँ पर कोई भी पेंटर मुगल कोर्ट से नहीं था। तो यहाँ पर आपके सिलेबस में या फिर एनसीईआरटी में तो नहीं दे रखा है कि, अ, मुग़ल कोर्ट के आर्टिस्ट वहाँ पर थे। तो मुग़ल कोर्ट के आर्टिस्ट हर जगह पर गए हैं। जैसे जब उनका डिक्लिनेशन हो जाता है, डिक्लाइन हो जाता है मुग़ल कोर्ट का, मुग़ल आर्ट का, तो वहाँ से आर्टिस्ट हर एरिया में जाते हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पर भी गए होंगे। तो यहाँ पर आपका वैसे दोनों आंसर यहाँ पर सही हो सकता है। यहाँ पर काफ़ी चांसेस हैं कि यहाँ पर दोनों आंसर हो सकते हैं। इसका ए भी हो सकता है, both A and R true and the R is the correct explanation of A. और ये भी हो सकता है कि both A and R true and R is not the correct explanation of A. तो यहाँ पर दोनों जिसने लगाए हैं वो यहाँ पर उम्मीद रख सकते हैं कि थर्टी थर्टी उनके आ सकते हैं। नेक्स्ट आता है F, which Mughal ruler was not support of artist. तो कौन सा रूलर था जो सपोर्ट नहीं करता था आर्टिस्ट को? तो वो one of the ruler is Aurangzeb. तो वो है Aurangzeb. Which figure was shown in the middle of the Indian national flag of 1921। तो यहाँ पर स्पिनिंग व्हील है, अशोक चक्र है एंड स्वास्तिका एंड अस्थकमाल। तो इसमें क्या है, अशोक चक्र तो अभी हमारे फ्लैग में है जो नेशनल इंडियन फ्लैग है, current national Indian flag, but twenty nineteen twenty one वाले में फर्स्ट वाला था spinning wheel, spinning wheel the right answer. By whom the sculpture Santhal family depicting the daily struggle of the common man is made. Santhal family जो स्कल्पचर था तो वो था राम किंकर बेज का। अब देखते हैं सेक्शन बी। सेक्शन बी में फर्स्ट दे रखा है Amir Khusro is depicted with the musical instrument in the Deccan painting showing respect and reverence for his teacher. तो ये जो पेंटिंग है वो पेंटिंग का नाम है आपका हजरत निज़ामुद्दीन औलिया एंड आमिर खुसरो। हजरत निज़ामुद्दीन औलिया एंड आमिर खुसरो में आमिर खुसरो नाम आ ही गया, तो भाई यही है। आप यहाँ पर आपने सब लिख ही दिया होगा, टाइटल, मीडियम और आइडेंटिफाई कर लिया होगा। And mention the sub school of the sub school of the painting, describe its composition arrangement in your own word. तो ये हैदराबाद की पेंटिंग थी, आपने पढ़ा ही था क्योंकि मैंने बताया था आपको हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया एच से शुरू होता है तो हैदराबाद एच से शुरू होता है, दोनों का कनेक्शन है यहाँ पर। तो ये इसका आंसर हो जाएगा और आपने अच्छे से डिस्क्राइब कर ही दिया होगा। अब देखते हैं second part of the question number two.
सो यहाँ पर बी आता है, around 1750 AD Chaugan polo emerge as a recreational game in the royal families of Deccan. In this the skill of the players is also dependent on the trick of horse riding. The participation of women in this game present the best evidence of women empowerment. तो विमेन एम्पावरमेंट की तो हमने बहुत बात करी थी, आंसर भी दिया था मैंने, ये आपका जो क्वेश्चन एंड आंसर वाली सीरीज थी उसमें इसका आंसर भी था, तो आपने ये आराम से लिख दिया होगा। तो ये पेंटिंग है चांद बीबी प्लेइंग पोलो, अगर आपको याद हो तो। क्वेश्चन नंबर 3 का ए आता है, in the Basohli school the, the coordination of the ornamental form of nature and the elements of folk art is seen together, which was filled with the reverence and devotion by the painters of Basohli by filling them with colors of divine and selfless love. तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, अ, जो पेंटिंग है उस पेंटिंग की बात हो रही है, जो आपकी बसोली स्कूल की पेंटिंग है वो है, अ, कृष्णा विद गोपीज। तो कृष्णा लीला इसमें दिखाई गई है, वो आप यहाँ पर आप पेंटिंग को समझ गए होंगे, आइडेंटिफाई आपने कर लिया होगा and title and name of the painter आपने लिख दिया होगा and describe the artistic features of the paintings in your own words. तो आर्टिस्टिक फीचर्स लिखने हैं यहाँ पर, मतलब उसमें कैसे कलर्स यूज़ हुए हैं, कैसे पैटर्न बने हैं, जो हमें लीव्स के पैटर्न उसमें देखने को मिलते हैं, और कलर कैसे यूज़ हुए हैं, बैकग्राउंड कैसा है, फोरग्राउंड कैसा है, ये सारी चीज़ें आपने इसमें लिख दी होगी। अभी आता है इसका B option, Displaying the rural and urban background, this painting from Kangra school depicts the people of Gokul moving towards the, uh, prosperous Vrindavana. तो ये पेंटिंग है Nand Yashoda and Krishna with kinsmen going to Vrindavana. तो ये पेंटिंग आपने लिख दी होगी, ये भी पहाड़ी स्कूल से है एंड इसको आइडेंटिफाई आपने कर लिया होगा, इसके आर्टिस्ट बता दिए होंगे, कंपोजिशन अरेंजमेंट लिखना है कि कैसे उसमें हमें, अ, कोई एक ग्रुप जाता हुआ दिखता है जो गोकुल से, अ, वृंदावन की तरफ जा रहे हैं। सो नेक्स्ट आता है question number 4, the natural stretching of the muscles and the uncomfortable real posture of the four working class people engrossed in work are the main features of this sculpture. तो यहाँ पर बात हो रही है डीपी रॉय चौधरी के, अ, ट्रम्प ऑफ द लेबर की। तो ट्रम्प ऑफ द लेबर में हमें एक, अ, रॉक को हटाते हुए दिखते हैं। इसकी हमने बात बहुत बार करी है, हमने अपने नोट्स में करी थी, हमने अपने क्वेश्चन और आंसर में करी थी। तो ये उसका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करना है कि उसमें कैसे मसल्स वगैरह दिख रही हैं, कैसे उसको रखा गया है एंड उसका मीडियम एंड टेक्निक क्या है, वो आपने यहाँ पर लिख दिया होगा। क्वेश्चन नंबर बी आता है अब, The life of widows in our society has been challenging and painful since time immemorial. In the name of widowhood, many pleasure are taken away from women and many social restrictions are imposed on them. तो यहाँ पर जो दयनीय स्थिति एक विडो की दिखाई गई थी, सो उस प्रिंट का नाम था ऑफ वॉल्स, वो आपने लिख ही दिया होगा। यहाँ पर mention the print maker, print maker का आपने नेम लिखा होगा and write the title of the, Title of the print and describe it aesthetically, तो आपने इसको डिस्क्राइब कर दिया होगा। अभी क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में identify and appreciate the the dominant emotion in the artwork created by the artist mentioned below with the special reference to the application of colors and technique. तो यहाँ पर आपको दो painting दिखाई गई हैं, एम एम एफ हुसैन की आपकी आ जाती है मदर टेरेसा एंड राम गोपाल विजयवर्गीय की आ जाती है मेघदूत। तो इन दोनों painting में से आपने कोई भी painting को डिस्क्राइब कर दिया होगा अच्छे से और आपको गुड मार्क्स मिल जाएंगे। अब आता है माँ as small as this word, तो यहाँ पर वही आपको अप्रिशिएट करना है यानी इनमें से work and given below in this statement have appears. तो यहाँ पर आपको एक कोई भी इनमें से भी डिस्क्राइब करना है जिसमें मदर एंड चाइल्ड है और एक है चिल्ड्रन जो ग्राफिक प्रिंट है और painting है मदर एंड चाइल्ड। तो इन दोनों में से आपने कोई सी भी एक लिख दी होगी, आपके मार्क्स पक्के। अब आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है सेक्शन सी। इसके लिए आप बहुत परेशान हो रहे थे कैसे लिखेंगे, इतना बड़ा आंसर कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पर आपको तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, उसमें से दो करने थे। तो इसमें सबसे पहले the Rajasthani school of miniature painting has ingeniously divided the painting into two part and presenting Rasik Priya poetry of Keshav Das in which Radha is offended by the behavior of Krishna. तो कृष्णा जी, कृष्णा ऑन स्विंग वाली जो painting है उस painting की यहाँ पर बात हो रही है, क्योंकि उनके बिहेवियर से यहाँ पर राधा जी जो है थोड़ी नाराज़ सी दिख रही हैं। तो उसमें जो राधा की अटेंडेंट है वो उनको कुछ मैसेज पास कर रही है क्योंकि वो उनसे बात नहीं कर रही हैं, इसलिए। सो, वो painting है, उसमें आपको टाइटल एंड इसमें आपको title of the painting and name of it painter ये लिखना था, and medium and sub school इसका आपको लिखना था, and the subject matter and composition arrangement of the painting. तो ये सारा आपने, जैसा मैंने कहा था भाई अगर आप लोगों को नहीं आता तो मस्का लगा देना बस, मतलब आपके फुल वर्ड्स नहीं हो रहे हैं, एक दो पेजेस नहीं भर जा रहे हैं तो आप उसमें मस्का लगा दो, उसको अच्छा अच्छा उसके बारे में लिखना था। तो यहाँ पर आपने I hope अच्छे से लिख दिया होगा, टू थ्री पेजेस भर दिए होंगे। Discuss the following points in detail through a critical note on the Mughal school of miniature painting. तो यहाँ पर origin development of the Mughal painting लिखना था and the describe any of Mughal painting लिखनी थी, कोई भी एक मुगल painting को डिस्क्राइब करना था पूरा डिटेल में, एंड एक ओरिजिन डेवलपमेंट लिखना था आपको मुगल स्कूल कैसे स्टार्ट हुआ है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, art is a powerful medium of the communication, there has been a direct of indirect contribution of art and artists in the freedom struggle. Explain the contribution of any two such artists included in your, in your syllabus whose art directly or indirectly ensure their participation in freedom related movement. तो फ्रीडम मूवमेंट में हमें किस किस का ज़्यादा वर्क देखने को मिलता है, तो इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलता है, तो एक तो अवनींद्रनाथ टैगोर हो जाएंगे, उनका आपने लिख दिया होगा, या फिर नंदलाल बोस का आप यहाँ पर लिख सकते थे। मेजरली ये दोनों आर्टिस्ट थे जिनका आप यहाँ पर लिख सकते थे। तो I hope आपने जो भी क्वेश्चन करा होगा अच्छे से करा होगा, और आपके ज़्यादातर बच्चों के फुल मार्क्स आ रहे होंगे और आप यहाँ पर हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं और कितने क्वेश्चन आपके सही जा रहे हैं, थर्टी आउट ऑफ थर्टी आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। सो, इस साल का और आपके सिलेबस का और आपके ईयर का यहाँ पर एंड होता है। यहाँ ये हमारा लास्ट वीडियो है जो कि हम आप लोगों के लिए यहाँ पर डिस्क्राइब कर रहे हैं। उसके बाद हमारा जो वीडियो आएगा वो 25 के लिए आएगा, जो 25 का सेशन आएगा उनके लिए होगा। लेकिन यहाँ पर अभी आप लोग हमें अनसब्सक्राइब करके जाने वाले हैं क्योंकि हमें पता है कि अभी अनसब्सक्राइब वाला जो है मोशन शुरू होने वाला है। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.